ते कुछ करम कीते हो सन किसे समया विच कि उस हवा विच सा लेंदे हैं उस ग्रहते रेंदे हैं जिते एहो जी कविता एक शक्स लिखता है जिदा नाम सुर्जीत पातर है ते एहले किताब दे लोको ते शबद गुरू दे नाल जुड़े ते परनाए होए साथ संगजियो वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते एह चंगी गल है कि बहुत न्यापूरण एह संसार नहीं बन सक्या जे बन जानदा ते एह देन ते नसीब नाई होदा कि सामने पातर साथ बैठे होन ते अकाल सक्साहिब जथेदार तो साज नहीं बिथते मैं खड़ा हुआ ते हिया एह होवे कि मैं भूलांगा ते तुसी सुनोंगे ते मेरे कुल कुई गल होवेगी कैन वाली कुझ कुझ नुकते सोच के आया साँ पर इगल इस लंबे केरियर ते वैचे सिखी है कि जे स्थान ते उत्छे सुनन दी समबावना जैदा होवे सिखं दी समबावना जयदा होवे उत्छे केन धी कटा लैनी चाहिए दी है टीवी ते वेक वेक के ते ख़वारा में चे लिखके अज़े आप रतीत ता नहीं होता पर अज़े एक अलपले बननी होई है इस करके सरवजिंदर जी लेए चेंगी ख़वर है कि काफी साराते सामातवानों मेरे कोटे वाला बाची जाना है इनना कुछ ते मेरे कुल कैन वाला भी नहीं है गाँ सिरी गुरु तेग बहादर साहिब बारे तेड़ी साड़ी इनीशियल समझ बन दी है वो लार्जिली आइकनोग्राफी तो बन दी है जड़ी इसी विज्यूल इमेज कंजंप्शन कर दे हैं उस तो बहुत बन दी है उस तो अग्यदा सफर क्योंके शबद वाले लोग का वो शबदा नाल गुथम गुथा होंदे नाल जुड़दा है फिर इसी क्योंके दुनिया विच रहने हैं इसलिए यो डॉक्टर बलकार सिंग जी दे शबदा मिच पर चीन करन दे एक नजरिये दित्रू गुजर दे यां आपाचीन बहुत बाद मिच उन्दा है यह जिड़ा सफर है यह किसे वड़े विद्वान व्यक्ति तो किसे सम्रत व्यक्ति किसे गुरू हो जान तक किसे शहादत तक फिर एक डिस्कॉर्स दी एक निरेटिव दी उस सारे पैराडिम नो खड़ा करन तक ति फिर ब्यांड दैट उस दे सदीव काल तक जीवन्त होन वाले ऐलिमेट्स होदे विच पादें तक एक लंबा सफर है तस यह दे वक वक पड़ावां तो यह होँआंगे बड़ जस्ट सीथा डिफरेंस नीट कोई है नहीं है मैं जिरियां करना कह रहा है क्योंकि जो पातर साब ने थे कहा देता थी ते जो डॉक्टर बलकार सिंग्जी ने कहा देता थी इस तो बात सानू कार चले चले चलेना चाहीदा है कुछ बचेया तो है नहीं है वैसे जिसने पलाकी मारं तो पहला पहला ही साच बयान देता सी उस तो बाद भी कुछ बचेया रह नहीं सी गया इस दो आपाने लुटा पहला है और भी कॉंसेप्ट आप्रेटम आपाने लुटारों है एज जान लो के मैं जो भी कहरे हैं बच्चप उम्हें जात्ती हिंप करके कहरे हैं वरना अकादमिक खेत्रां देवेच जो तो पतर कार नू बुलाना पर जावे तो समया दी कंगाली दा भी पर तीक होंदा मैं इस लिमिटेशन नो समझ दा असी जड़ी ऐकनोग्राफी देखी है सुनी है ते लार जिली जड़ा एक स्टोरी जड़ा एक स्टोरी दे वल्ड सर्वाइज विट स्टोरी दुनिया एक कहानी नाल रेंदी है कहानी दे सिर्थे ही सिजदी है ओ आदम हवादी होवे गुरु दी बात होवे साखी होवे या बच्या नाल साद अरिष्टा होवे what is the story we tell this world we need to go back वापस जाके जड़ी कहानी ऐसी सुनी जिस तरह एक हिंदुस्तान कहानी कहन दा असी एन्ना वड़ा एक आडंबर खड़ा कर दे हाँ देश दे विच इंटलेक्ट्योरिजम दा यूनिवर्स्टिज दा, कॉलिजज दा, स्कूल्स दा ते पॉपुलर एड़ुकेशन दे प्रोजेक्ट इस सारा कुछ कादे लिए होंदा है इस करके ताकि साड़े इतिहास बारे एक आम समझ सड़क दे आम व्यक्तितों लेके विदवाना तक संजी हो जावे हिंदुस्तान दी कुछ हजार साल दी हिस्ट्री लगबग चाली पंजा साथ स्किंट वाली इह हो जी साड़ी संजी हो जावे जिदे विच असी सारे एक देश दे नागरिक बन जाईए ये बड़ी साधी है चार-पंच जार साल ते मेरकल चाली पंजास किंटाच आई जान देने साड़ा देश पहला बहुत महान सी संस्कृती महान सी दो दैदियां नदियां बेंदियां सान फिर बारों लोक आए उतारगी सान उनाने साड़े थे बड़े जुलम कीते फिर साड़े लोका ने उटके बड़ी लड़ाई कीते असी अजादी दी पहली लड़ाई लड़ी दूसरी लड़ाई लड़ी कुछ गरं दलिए सण कुछ नर्म दलिए सणंत शी अंग्रेश पर जा ने ते पर फे रसी पंच साला योज ना मान आल अपना देश बड़ा महान कर रही हैं फेर इसी मार्केट न जोड़ गए ते हम साड़ा देश दुनिया दे वेच नेशने स्कूर्टी ते बाट दा एक सा साथी साथी सी समझ है जड़ी सारया नों जोड दें दिया है that is how we relate to religion that is how we relate to the material world outside साथी कहानी यह है कि मुगल जुलम कर रहे सन कश्मीर दे वेच जुलम दी इंतहा हो गई सी कुछ लोग गुरु साब को लाए गुरु साब दूरंदेशी व्यक्ति सन उन्हाने देखिया कि एक शहादत दरकार है ते एक बाल वी उते सन जन्हाने कि अत्वाड़ दूर समपूरन कौन मनुख हो सकता है बाल बाप नो शहादत दी सिलादती बाप शहीद हो गए हिंद नाल साथा एक नमा रिष्टा बनेया हिंदुस्तान दे नाल सी हिंद दी चादर वाली प्रिजम दे विच्चों एक नमी खिड़की बनाई इफ उन्ली दिस वर सो सिंपल इन नहीं है कौन आया होएगा कश्मीर तो जाहर आयता नहीं होएगा कि जिना आम लोकां दे उते जलम होए होंगे उन्हा ने सोचा होएगा अपार रल के एक गुरू है पंजाब दे विच उसकोल चले जानेया पे अरदास बेंती करांगे वल्ल्ड वास जस्ट ऐस मेटीरियल जिन्हीं आज है दुनिया उसे ले भी इतना ही इस तरह ही पदार्थवादी होंदी सी आपस विच लड़ रही है अजे न्यू यॉक ने स्रेंडर नहीं कीता सी अजे कलॉडिया सी पोप सी गा दुनिया इसे तरिक्के ना पदार्थवादी सी ट्रेड वार्स बकाइदा चल रही हैं सन सुंदरी बेडे चल रही हैं सन ते इन्ही पदार्थवादी दुनिया सी ता इदे चा आम व्यक्ती ते नहीं उठके आया महत बार सज्जन होंगे and why would they would have come to the Guru क्यूंके जिस मुकाम ते Guru सन it was built state ते state ते नाल इक resistance दी politics दा रिष्टा लगा तार बनदा आरया सी उस रिष्टे दे विच वड़े मील पथर गड़े जा चुके सन पंचम पाथ्षा दी शहादत दी बिम्बकारी ख़बर कंसोवां ते समझ देश पर विच फैली होवेगी वन जारे ट्रेवल करदे सन ट्रेडर बात भी नाल लगे जान दे सन समान दे दिस वाज आप पावर सेंटर अंडर अटेक किवल सत्ता दे केंदर नहीं होदे ताकत दे भी केंदर होंदे ताकत थी ताकत थी जिस वेले ताब नहीं चली गई हो कुमत थी ता कुमकत है नहीं सी मदद जाई दी सी ताकत थी ताकत थी ताकता इस इस इंट्रेस्टिंग गुरुता बैरागी सी गुरु साहब दा नाम उना विच लेया जाना है चेड़े पौरे विच बैठ के चिंतन कर सकतेने तुसी संसार देखन नहीं या ते संसार विच निकल सकते हो या तुसी चिंतन मंतन कर सकते हो there's a lot you can travel from the couch सोफे ते बैठ के तुसी बहुत दूर दिया यात्रावा कर सकते हो मैंनों लगना मैं जिंदगी दिया सब तो लंभिया यात्रावा पातर साब दी किसे कविता दे विच कीतिया हों गिया जित्थो तक दिया टिकटा मी आजे नहीं दरकार फ्लाइटा भी नहीं जा दिया और दे गुरू नियू बोथ वो सिक्टीन सेवंटीस दे मिच जाके नॉर्थीस्ट ट्रेवल कर रहे ने सारा आज दा नॉर्थीस्ट बहुत टफ है वोस नॉर्थीस्ट पारे सोचो सो ओ मेटीरियल वर्ड नू जाके देख रहे ने ओ टेम्पोरल वर्ड दिना डील कर रहे ने ते ओ रिजिस्टेंस दी एक पॉलिटिक्स दे विच फसी होई खलकत दी सदा नू सुन रहे ने ते रिजिस्टेंस दी पॉलिटिक्स दा अनप्रेसिडेंटिटिड मॉडल क्रियेट करन दा फैसला ले रहे ने दिस वस नॉट दा फर्स टाइब के कोई ट्रबल आ गई सी कोई मुश्कल आ गई सी गुरू पहला दी अरेस्ट हो ये सां अधिक दो वरी अरेस्ट गुरू दो वर अरेस्ट हो इने और दोनों वरी टू मन्स प्लास वो जेल बेच रहे ने दो महीने कुछ दिन दो महीने कुछ दिन करके ये जडी बैक स्टोरी है जित्थों जा कि आसी बहां जिना दी पकडिया है सेर दीजे बहां न अच्छ दिये वाद तक पहुंच देयां उठी का लग बहुतर लोग गुरुबाणी ना लिये नू आयाम देजन देने केसो बाठ दी ये लाई न there are things that the Guru is saying one किस लिए खड़े हो रही है असी गुरु क्यूंके कौम अज किसे लिए खड़ी हो रही है और असी महावरें ते पल देयां ते जरूरत वेले जरूरत अनसार महावरा वरत लें लेया जो करेगा सो परेगा ते करे कोई ते परे कोई जड़ा जदो काम आवे ओ वाला फिट कर लो that's not the way of the Guru और ये भी नहीं है के किते किसे ते पीड पई ते तुसी उसले खड़े हो जाओ ते सेर कट वालो the Guru is not preaching that क्योंकि हो था state power वे अगेंस्ट resistance politics था जो model खड़ा हो रही है ठीक है कि उसले था कोई ए नहीं है कोई कोई कोमक बांटरी सी कोई फॉज बांटरी सी कोई हत्यार सन resistance किस तरह देती है वो समाबाद विचाया वो सोच सी बढ़ देर वाज़ चोईस fact is के एक नवा डिस्कोर्स एक नवा नेरेटिव सिर्जया जा रहा सी ते गुरू डाइसेंट दी शक्ती नू डाइसेंट दी टर्फ नू एदी महत्ता नू उस वेले पहचान गेसन जिस वेले अजे डाइसेंट दा डिस्कोर्स बन रहा सी है ओ दुनिया दे अजीम माटियर ने अजीम शहादत पाईया होना ने जडे डाइसेंट दी टर्फ दे माटियर ने कोई अपना वक्रा ख्याल रख सकता है एस गाल नू रेखांकित गुरू कर रहे ने किस नाल एक बैरागी मोमाया तो निरलेप लैट्स वटा बैरागी इस एक मैटीरियल वर्ड नू जानन वाला स्टेट दी पावर दिया रेयलिटीस तो पूरी तरह नाल विवेक ते उना दे विचरन विच वरतारे विच सोच विच ते बानी विच कोई कन्फिलिक्ट नहीं है असी जिऊंदे हाँ है देनाल के जब आप आप लागे हो तब आप रोज जाके हो पर वो अटैक जे आया नहीं सी आ सकता सी वी मैटेड दपंथ मैटेड तरहम उस वेले ए इंपक्ट कर रहा सी ओ जेड़ा रिजिस्टेंस पॉलिटिक्स दा सेंटर सी ओ चुब रहा सी उदे ते नजर रखी जा रही सी सुए शड़े जान दे सन गुरू दी अरेस्ट दे ड्रामेटिक स्टोरीज दे किस तरीके ना अरेस्ट कीता जावेगा कदों केड़ा मौका चुनेया जावेगा जिस तरह हकूमता हमेशे अक्ट कर दिया ने हो हकूमत दी तसीर कोई वक्री नहीं सी और दे गुरू निव स्ट्राटिजिस टैक्टिक्स तो गुरू जानदे सन कि किवें अरेस्ट होना है कित्थें अरेस्ट होना है कि गुरू जानदे सन कि ऐस वरी जो अरेस्ट होँआगे ता शहादत भी हो जावेगी If you read the narratives अरेस्ट होए दो महीनिया ली गए और बाकाइदा हुकम सन कि कलम कर दिता जावे ये उस वेले दी उस समय दी स्थानक राजनीती उस सबंद इतिहास दियाँ उस तंदान सन कि उस वेले गुरू वापस आए तो ही न्यू समाता आही रियासी ब्यूटिफल पॉलिटिक्स जेडियासी गुरू सानु सिखानदा है जट यू चूज यूर फाइट लड़ाई तो अडेते थोपी नहीं गई है अजे तो अडेते अटैक नहीं होया अजे बान तो अडेवाल नहीं चलिया पर तोहटी पॉलिटिक्स उते अटैक हो रहा है उपामे अटैक कश्मीर ते बिच रहा है पामे अटैक जन nursery ते हो रहा है पामे अटैक ब्रामें दे उते हो रहा है बड़ दा गुरु सा, वो मेरा विचार है, वो मेरी पॉलिटिक्स है, उस दे उते अटेक है, वाट, जिनेयू पाना, ना, उदे बड़ता क्लारिटी है, ब्राह्मिडिजम, ना, उदे दे रिजेक्शन है, देन वाट, इंसाना दी खुद मुक्तारी दे उते जिदों अटेक होवेगा, उना दी वक्री सोच रखन दे अधिकार दे उते जिदों अटेक होवेगा, ता वो गुरु दी राजनीती ते अटेक है, इस दिस अवर पॉलिटिक्स तुडे, ए है साधी राजनीती अज, डॉक्टर साब कहा रहे हैं सान, मैं ता गुरु नुँ देखता है, 1409 तो लेके 1708 तक, वो डॉक्टर साब जल्दी च बोल रहे हैं सान, इसलिए कहागे, कहना हो यह चारे सान, ते मैंनों दुरूस्त कर देंगे, जया जया नहीं सी, कि वो 1409 तो लेके, अज तक, हुन तक, वी हैंट चेंज़ आवर पॉलिटिक्स, गुरु ने पिछ्छो से लेवस नहीं बदले आ है, असी ही इमते आनवे चांग, राजनीती ओह ही है, जिस वेले भी असी खड़े हुआंगे, नाल ही सवाल खड़े होंगे, हुन क्यों, यू कांट निगेट इस कुस्चेंस के जी एता जदों भी खड़े हुँदे, तुसी कहेंदे जी उस वेले क्यों नहीं बोले, जे ए हुन क्यों दे सवाल इन्ने ही निरार्थक हुँदे, ता हुने बंद हो गए हुँदे, कोई समय है इतिहास दे विच जिस वेले सवाल न उठे हुन, वाइ नौ, वाइ नौट अर्लियर, क्योंकि ओना सवालां दी अपनी एक सार्थकता है, हाँ उठ तकवान जी वजों भी उठाये जान दे ने, तुसी हुन बोल दे हो जी तुसी 1984 विच क्यों नहीं बोल दे सी जी, कोई नो कोई एकल करता रहेगा, बड़ भी सवाल इस करके नहीं पासे सूट देना, क्योंकि कदी-कदी उसानू चुप जानदा है, या साधियां लगता के चनली साधिते कीता जानदा है, या सानू साधे ब्यानिये नू, साधी बिरतांतकारी नू, साधी समाज बारे समझ नू छुटे आया जानदा है, हो जो सवाल सवाल छुटा नहीं है, यदि अपनी मात आता है, केड़ी यो तंदा है, जड़ी उना समया दे विच कश्मीर दी कहानी विच था सी, पर साधे समया दे हिंदोस्तान दे विच मुसलमान दी कहानी विच नहीं है, किने इस अड़ेते आयद नहीं है, के एक पूरे तरम होते, एक पूरी कम्यूनिटी होते, मनुखा दे एक वड़े समूद होते, ना केवल प्रिशन चेन लग रहे होन, बलके मैटीरियली कटारां उना दे गले नू आ रही होन, नफरत दा एक ब्यानिया, मुलक पार विच बुनया जारे होवे, साजया जारे होवे, सिंजया जारे होवे, पनप रहे होवे, पुंगर रहे होवे, ते जड़ा फड रहे होवे, और असी as community a hundred years down the line याज तो 200 साल बाद उस कहानी विच किते खड़े दिखाई दे वांगे जदो जदो असी कहानी सुनावांगे के डाइसेंट दी टर्फ दा दुनिया दा सब तो वड़ा शहीद शहादतां दा शासवार गुरु तेग वहादर साथा गुरु सी ते कोई सानो पुछेगा के तोहाडे बच्चेया ने एक कहानी तो हनु सुनाके फिर कश्मीर नहीं जान ली क्या सी मुहमद अखलाक दी गली नु रस्ता तोहनु किसे तो पुछना पहर या सी रिजिस्टेंस दी पॉलिटिक्स दा मॉडल तुसी गुर्दवारें वेच साखियां सुनानु ते सैमीनारां दे वेच खोज पत्तर पढ़न ले सांब्या होया सी इतनी वड़ी सलतनत दे खिलाफ गुरू ने डिपलॉई कर दता सी all he had was his body एक एक सरीर सी गुरू को दुनिया दी स्यासत दे विच सब तो महत्तपूरन इंटरवेंशन होंदी है सब तो महत्तपूरन दखल होंदा है जिस विले तुसी जुलम दी स्यासत ते विक्टम दे विचकार अपना सरीर रख दिन दे हो you put your bodies bang in the middle of what is happening how can this happen कि असी कुछ पल कुछ बिंद कुछ मेंट गुरू दी शहादत बारे सोचिये तो फिर दिन पर हफतें पर उपराम ना रही है तो हाड़ियां जिन्दगीयां जो खलल ना पैजावे ये ख़बारां दिया सुर्खियां पढ़िये ते गुरू दी शहादत तो हुए वाकिफ ते दिन चरहां आम वांग चल दी रवे और हैव वी हैव वी लंट दा आठ असी गुरू जी सिख गया तो हड़ियां शहादत नो करांगे याद सिजदा करांगे गुरू नो कुझ करांगे कंठ गुरुबानी भी मौका लगे ता जावांगे गुर्दवारे भी युनिवस्टियां बेच पढ़े जानगे खोज पत्तर भी तीवी दे होंगे प्रोग्राम भी जिनने एक कम करने होंगे करते रहनगे वो भी एक कम गुरू जी देखो तो हड़े न लेडला कोई बन जावे न रिष्टा मेंगा पैजान दाए कौन कर बाल अपना ते गुरू दे सीज तक करेगा स्थिकार बैक टू दा बेसिक्स दुनिया परदे विच एक मुहावरे दे मुकाम तक पहुँच चुकी अकल है स्यानफ है विजडम है ते वही कहरे संद रहना दे शबत बक्सन बैक टू दा गुरूबानी यू सेट तो इस अवन वे स्ट्रीट या रस्ता एक पास अड़ है दो पासी वगदा नहीं है यू गो बैक टू दा गुरूबानी यू नवर गुरूबानी यू नवर गूं तो इस दा हत्यार बनाना अपने चिंतन नो अमीर करना ते उसनो इमानदार करना ते नो अधर भी हो और किसी तरीके ना अमीर नहीं होंदा असी अमीर करदे सी अपने लिखा नो जदो स्कूला में बिच पढ़दे सन सनो पता सी के जे लाल से आई नाल बिच दो टूकां पादे हो ते लेख अमीर हो जानदा है फर्मूला जे भी हो ही चलदा यूनिवर्स्टी या दे बिच सिर्फ लाल से आई नहीं है और रेफरेंसिस जाके लेवर्री दे विच वह और पादो ते लेख अमीर लगन लग जानदा जे अपने चिंतन नो अमीर करना इमानदारी नाल ते गो बैक टू दा बेसिक्स विलाल सो मीन गो बैक टू दा पौरा सड़े पौरे की सन जे असी शबत गुरू दे लो का जे एहले किताब दे लो का जे एक कह रहे ने के फिर गुर्दवारिया ने सेंटर बन जाना सी गा community दे विचार विमर्श दे ता फिर जड़ियां साड़े colleges ने जड़ियां साड़ियां universities ने एता knowledge production दे वड़े centers है फिर ता सिद्धा सबंद university दो होन असी जिते एहले किताब दे लोक रहन दे होन ते संसामा होन जिना दा नाम हुए universities universalization है जिते जिते हो असी संसार नो एक holistic रूप दे विच देख सकते हैं ते फिर एहले किताब दे लोकां दा शब्द गुरू वाले आं दा universalism ते universities दे नाल जिड़ा रिष्टा बने आ है उसने खड़ा करना सी सानो एहो जिया मनुख बना के जिदे एड़े कु मोड़े हो गए हो दे के इन शहादतां दी विरासत दे असी हान दे हो जान दे एक क्लेम कर सकते के इस साड़ी विरासत है फिलहाल ते सिर दे उत्ते पाग गया ते सिखां दे कराम जम्मिया इस करके एक क्लेम बन रहे हैं, यह बड़ा proxy claim है दूसरा claim बहुत important है, सिक होए बिना भी सिक होया जा सकता है, which also has a corollary, डॉक्टर साथ बड़े polite ने बक्की दी गल या समय करके नहीं किया कि या इननों लगया तो कोई नराज ना हो जावो, जे सिक होए बिना भी सिक होया जा सकता है, ता फिर corollary भी साचा है, सिक होके भी सिक होना मुश्कल है we are doing pretty good एक हम तक काफी ठीक ठक जा करी रहे हैं, चैलेंज भी कौन करेगा ते जो कुछ उना ग्यान दे centers विच हो रहे हैं, जेस किसम थी knowledge production हो थे हो रही है साड़िया युणिवर्सटी हां दे विच, colleges दे विच, समाज दे विच, क्योंकि beyond दा युणिवर्सटी भी popular education दा एक program होंदा जे गुरू बानी रच रे सन, जे बानी दी पोथी बन रही सी, जे ओ तहरीर ओना समया दी, तसाड़े समया दी, तसदीवी समया दी इस तरीके ना लिखी जा रही सी, कि ओ जुगों जुग अटल हो जावे हमेशें साड़ा मारक दर्शन कर दी रहे तो फिर जड़ी समझ साजी जड़ी ग्यान साजी ते जड़ी तहरीर साजी एना युनिवस्टियां ते ग्यान केंदरां दे विच हो रही है ओनो सरकारी या खेतां विच खुमबा वांगो उगियां प्राइवेट उना दे उते प्रिशन चिन जिस एहले किताब दे लोका ने लगाने सन ओ अपनी ड्यूटी तो गैर हाजर क्योंने ओ ता गुरू वाले ने उस गुरू वाले जड़ा पौरे भी चिंतन करता है रिजिस्टेंस दी पॉलिटिक्स दा माडूल खड़ा करता है ते सरीर नू अस राजनीती दे विचकार सुट देंदा है के एदे विच्चों लंके ते कोई विक्टम तक पहुंच पाएगा तो विए दे लास्ट फ्रेंटिर्स अग गुरू सद आई विल बी दे लास्ट फ्रेंटिर फिर आखरी रुकावट मैं होँगा इस एन आॉडर इस नोट अस्टोरी कहानी नहीं है एह हुकम सी फिर आखरी रुकावट तुसी होगे फिर आखरी रुकावट असी होँगे किन्यावी सदियां बीट जानगी है क्योंके सुनेह दिनाल expiry date है खतरनाक है जुगो जुग अटल है अजेवी वेलिड है are we the last frontiers कहानी आजेवी उसे तरिक्या न लिखी जा रही है सियासत ने कोई बहुत नविया विद्या नहीं सिख लिया तुसी कोई सियासी सुर्खी बोलो ता ओधी काउंटर सुर्खी या ओधी एक एनालोजी इतिहास विच पही हुंदी या यूनिवस्टियन दे प्रफेसर ते इस काम दे विच बहुत माहिर हुंदे ने तुसी काउन्डर सरकमस्टांसिस दे विच वो जे ही हालाद तुसी कुछ सौ साल पहला तो भी करड़ के लिए दे गे उ लहर नू चाहरी हो वेगी ना सरकार के कोई होर नेता बांजावे इना नेता मनाल गालबत करनी बड़ी मुश्कल हो रही है दस गेड हो गेने ग्यारां गेड हो गेने गर्फेसर नमें नेता कोई आजान तो उस वेले भी कुछ मुश्कल ने सी गी आज बार सड़कां ते निकलो तो तो हनों कोई स्पिरिट दी कमी दिखाए दें दी है कि कम्यूनिटी उठके खड़ी नहीं होई कि इन्हें दुकां दे नाल दूसरे नाल रलके चलन दा वल नहीं सिख्या किते किते गुझला आ रही हैंने और नाल नाल सुल जायां जा रही हैंने असी अपने बियानियां नो दुरुस्त भी कर दे जा रहे हैं पर कुछ सवाल साड़ा पिछा करेंगे इना लड़ाईयां दे विच उत्री हुई कौम ने अपने आप नो गुरू दिया नजरा में जेता करना अख़बार दिया सुर्कियां विच सुर्कुरू जिननी कुछ चाती मैंनो बारों मिल दिया है ओ तरीका करी डिफरेंट है पर जे ओस सोचनू असी सिजदा है जे ओश हादत साड़े विर्सेदा हिस्सा है जे चौदा सो नक्तर तो लेके 1708 तक दी कालना ते समझ साजी जुवान साजी शबद साजी अकल साजी जे असी ओस विरासत दे हक्की वारिस बनना फिर सेंटर दे विच जड़ा सवाल है और नेतिकता दा प्रिशन है सियासत होने दी गल नहीं कर दी पत्रकारी दे कोर्सिस दे विच एथिक्स दे बहुते सवाल होने पड़ाई नहीं जान दे पुलिटिकल साइंस दे विच एथिक्स दा परचा बहुती गंबीरता नाल नहीं लिया जान दा ते समाज दे विच एहो जा कोई ब्यानिया जेब विच पाई तुरी फिरन नाल कोई बहुता रिवाड नहीं मिलता पर यह न ज़रूरी है कि एदे असी एदे तो तो बच सकते हैं पर यह पकांड तो नहीं बच सकते हैं जोदों भी एथिक्स मिसिंग होनगे एथिक्स दा एक जबरदस्थ पकांड रहेगा कुछ पाट असी कर दे हां गुरू दे प्रतिस मर्पन दा क्यों सिर टक के आनने हां क्यों जोडे बाहर लानने हां क्यों सिर निवांदे हां वी रेको नाइस एक बहुत उच्छी एजी मैथिकल पोजीशन नो असी नमन होन जा रहे हां बड़ दा मुवमेंट ओ एथिक्स दा कुष्चन सदनल इंगेज करदा है उस वेले जिंदगी वेच खलल पैना शुरू हूंदा प्यारदा मुवबदा इश्क दी इंतिहादा कोई कैसा फिक्रा कैदे वे कैसा कोई अफसाना लिख जावे कि सनु प्यार करना आजावे मेरे कुछ भी नहीं लग दे बलके उना दियां रस्मा रीता दे खिलाफ ते उना दा खोखलापन जाहर कर दी गुरुबानी दा कीर्तन दिन रात मेरे थे हुंदा उना दे समाज दे नाल रिष्टे उते मेरा ब्यानियां किन्तु प्रंतु करदा पर उना लई दे देवांगा मैं शहादत पेज देवेगा कोई अपने बापनो कि जाओ हो जाओ कुर्बान क्योंकि किसे दे रहन टंग किसे दी जीवन शैली किसे दी बिरतांत कारी हकूमत नो रास नहीं आरी पर जे किसे दी जीवन शैली किसे दी बिरतांत कारी किसे दा तरम किसे दा राजसी बियानिया रास हकूमत नों नहीं आ रहा ता एता अजदी सुर्खी है एता कल दी अख़बार है एता साठे समयादी कथा है साठे कोल इसकेप कोई नहीं है गुरू दा परचा ऑप्शनल नहीं है तो हड़ी मर्जी नहीं है मेरे मन दी मौज नहीं है मैं यादे गुरू वाला हाँ या फिर सिखो के भी सिख नहीं है तो पुछरे सी की यो जान दे होंगे कि ऐस वरी शहीद हो जानगे तो जिनना को बिर्तांत कारी पढ़ने में चांदी है I think possibly जान दे साँ सबराजबीर जी ने जो लिखिया सी गुरू तेग बहादर गाजी हूँ तो आलमों सी के प्रोवेबली जान दे साँ मेरी वोट शायद ज्यादा तर certainly वाले बास सही है के certainly जान दे साँ और एज़ा सिख तासी सोच दे आंके जे गुरू दो जहां दा वाली है ते जान दा हुएगा बटी वेंट जे इस म्यारग पैरतर देयां तांकी होवेगा do we know most likely पता ही है प्रोवेबली जिस्टरां दी हकूमत है almost certainly एज़ते हाँ आसी कदम है नहीं पुटया पर समेधियां हकीकता ने हकूमता दी तासीर ने ते सत्ता दे equations ने आलमी ताकत दे समी करना ने सानु किनारे तक ले आंदा है वो मेटाफोरिकल हो सकता है लिटरल भी है दिली दिया बरूहां ते तुसी बैठे हो ते अपने मन बिच भी है या अंदर उतरना है या फिर बार मुखी रहना है साड़े समया दा मुख अड़ी खड़ा सवाल यही है के उना दा पटकना ते समझानदा सी जिना ने रा अजे आप बनाने होन उना दा पटकना समझानदा है जिना नो किसे ने रा दसने होन उना दा पटकना समझानदा है जिडे राहां दी तलाश विच निकले होन पर वो अपना पटकना के में एक्स्प्लेइन करनगे जिना दे गाड़ी रहा गुरू ने सीज दे के तवी ते बैठ के गुरू ने ते किसे ने तरवार ना लड़के एक पूरी समझ साजी दी पर किरिया ने शब्दानाल रहके एक एहले किताब कौम दी काड़त काड़के चित्रित कर दते है जिबां वेच असी नक्षे पाई फिर दे है जिस पोथी वेचो सारे रहां दी निशान दे ही है उसनों आके सिरना भे होंदे हां जाहरा जहूर जागदा गुरू कैन दे हां तो कैन नों मन दे भी हां दे गुरू कोई फाइंड दे गुरू कोई तो कर दे दागदा रहां कि युनिवर्स्टियां में जो पता ना लगे कि कौन लकीर दे केड़े पासे है किसे नू तरकियां के वे मिलन ते किसे नू इनाम के वे मिलन समाज दे वे चसादी के हो जी इज़त हो वे किसे नू लीडरी के वे मिले मनिस्ट्रीम के वे मिले या in fact मौजरत देनाल क्योंके इतिहास है साड़ा जत्यदारियां के वे मेलन बट बी वेरी शूर He will find you The Guru will find us असी फड़े जावांगे छोटे पाए जावांगे अपने समया दे अवेसले तियां पुतर अखवाए जावांगे जिनाने गुरु दी दौलत दा लहा नी लेया नियामत इनिकू है सिरफ के जुगो जुगो अटल है तुसी लुटा नी सकते शाइद कोई और पीड़ी आवेगी शाइद साड़े विचो कुछ थोड़े खड़े हो जाणगे शाइद मेरे वर्जगे टिले कमजोर के ते पिछे पैजानगे बट देर इस एन एलिमेंट समें समें ते गुरु जगांदा है आज बाहर पंजाब्दिया सड़कां ते देश्दिया सड़कां ते वो एलिमेंट जागया होया है ते जे कदी अपने विच चात मारंदा मौका मिले तक एवल एना ही डिस्टेंस नापना हुएगा के असी मुहबत करंदा प्यार करंदा साचदे नाल इश्क दी इंतिहादा ओ केड़ा मरला पार कीता है ते किनी दूरी है उस तो जिस तो सीस गांजतों लेकि अपने दिल तक दा जिड़ा फासला है और नाप्या जा सके है इनने शब्दानाल इजाज़त देओ वहिरुजी का खल्सा वहिरुजी की फत्र